जी फाइव ओरिजिनल पर आज रिलीज हुई है सतीश कौशिक के डायरेक्शन में बनी फिल्म Kaagaz, जो एक ऐसे व्यक्ति की कहानी है जिसने अपने जीवित होने के संघर्ष को 18 साल तक जारी रखा और अंततः उसे सफलता मिलती है। इस फिल्म के लीड रोल को निभाया है Pankaj Tripathi ने और फिल्म के बाकी के किरदारों में मोनल गज्जर, मीता वशिष्ठ और अमर उपाध्याय भी अहम किरदार निभाते दिखे हैं। आपको बता दें, ये Pankaj Tripathi की पहली फिल्म है जिसमें वो मुख्य किरदार निभा रहे हैं। अपने 20 साल के करियर में Pankaj Tripathi ने छोटे-मोटे रोल से शुरुआत की, लेकिन गैंग्स ऑफ वसेपुर के बाद उन्हें नोटिस किया जाने लगा। इस फिल्म के बाद लोग उन्हें जानने लगे, पहचानने लगे। इसके बाद नील बटे सन्नाटा, फुकरे, न्यूटन और गुड़गांव जैसी फिल्मों में उनके बेहतरीन अभिनय की सराहना की गई। लेकिन अब भी वो वक्त नहीं आया था जब उन्हें लीड एक्टर के तौर पर फिल्म में काम मिलता। लेकिन सतीश कौशिक द्वारा निर्देशित फिल्म Kaagaz में वो मौका आया जब पूरी फिल्म की जिम्मेदारी Pankaj Tripathi के कंधों पर सौंपी जानी थी और इसमें वो कामयाब भी रहे। लेकिन शायद आपको पता ना हो कि ये रोल भी उन्हें ध्यान में रखकर नहीं लिखा गया था और ना ही इस फिल्म के लिए वो पहली चॉइस थे। इस फिल्म को सबसे पहले Anil Kapoor को ऑफर की गई थी और उसके बाद Pankaj Kapoor को, लेकिन शायद इन दोनों एक्टर्स को फिल्म में कुछ खास नहीं लगा, जिसके बाद ये फिल्म Abhishek Bachhan की झोली में जा गिरी। Abhishek Bachhan को कहानी पसंद भी आई और इस फिल्म के लीड रोल के लिए वो ऑलमोस्ट फाइनल कर लिए गए थे। एक इंटरव्यू में जब सतीश कौशिक से पूछा गया कि फिल्म का लीड रोल Abhishek Bachhan निभाएंगे क्या, तो उनका जवाब था कि जब तक पेपर वर्क्स पूरे नहीं हो जाते तब तक कुछ नहीं कहा जा सकता। Abhishek Bachhan के फिल्म ना करने का कारण तो पता नहीं चल पाया, लेकिन इसके बाद ये फिल्म Pankaj Tripathi के हिस्से में आ गई। आपको बता दें, ये फिल्म उत्तर प्रदेश के लाल बिहारी मृतक की जीवनी पर आधारित है, जिसमें नाम और जगह को बदलकर थोड़ा सिनेमेटिक लिबर्टी के साथ फिल्म को बनाया गया है। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।